हैप्पी Holi, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel the magic recipe and blogs में। आज मैं आपके लिए Holi special में Holi की सबसे मशहूर चीज Gujiya की रेसिपी लेकर आई हूँ। आज हम halwai style चाशनी वाली mawa gujiya बनाएंगे, जो कि एक ही डो से और एक ही फिलिंग के साथ चार तरह की Gujiya बनने वाली हैं और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनने वाली हैं, क्रिस्पी बनने वाली हैं। तो सारी टिप्स मैं आज शेयर करूंगी जिससे कि आपकी जो Gujiya है वो परफेक्ट बनेगी। तो आइए इसकी रेसिपी को देख लेते हैं। और यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Gujiya बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगाएंगे। तो यहाँ मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है और अब इसमें डालेंगे देसी घी। तो घी से मैं मोयन कर रही हूँ, आप चाहे तो इसकी जगह पे डालडा ले सकते हैं। घी या डालडा से जब हम मोयन करते हैं तो हमारी Gujiya खास्ता बनती है, तो इस बात का ध्यान रखें। और यदि आप हो सके तो देसी घी से ही इसका मोयन करें और अच्छे से हाथों से मल के इसका मोयन कर लेंगे। तो 100 ग्राम मेरा घी था, उसमें से थोड़ा सा घी बच गया है। और ये देखिए यहाँ जो मोयन है वो परफेक्ट हो गया है। ऐसे मुट्ठी बांध के चेक कर लेते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा भी घी हम डाल सकते हैं और इस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो अब इसमें थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के और इसका डो लगाएंगे। तो ना ज़्यादा सख्त और ना ज़्यादा नरम, हमें बीच-बीच का डो लगाना है Gujiya बनाने के लिए। तो अच्छे से मल के डो तैयार करेंगे। तो बस 5 से 6 मिनट में मेरा डो बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे थोड़ी देर इसी तरीके से ढककर सेट होने रख देंगे और तब तक हम अपनी फिलिंग की तैयारी करेंगे। तो फिलिंग जो है ये मैं मावा से कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने लिया है मावा और ये जो मावा है मैंने घर पे बनाया था, मिल्क पाउडर का मावा है, मात्र 5 मिनट में बन जाता है। इसकी रेसिपी यदि आप देखना चाहते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे देख सकते हैं। तो हाथों से मैंने थोड़ा सा इस तरीके से मसल लिया है मावा को और अब इसमें डालेंगे चीनी। तो बाहर से यदि आप मावा लाते हैं तो उसे गर्म कर लीजिएगा और जब मावा अच्छे से ठंडा हो तभी उसमें चीनी मिलाइएगा। और यहाँ अपनी पसंद का ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। यहाँ मैंने काजू, बादाम, पिस्ता, किशमिश ये सारी चीज़ें बारीक काट के ली हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ मूंगफली का दरदरा पाउडर। मूंगफली को भून के और मिक्सर में हल्का सा चला लिया था। तो बस अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे मावे में। तो बहुत ही स्वादिष्ट सा ये फिलिंग तैयार होता है मावे वाला और बहुत आसान भी है इसे बनाना।
तो यहाँ अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है और ये जो फिलिंग है अब रेडी हो चुकी है। तो अब हम बनाएंगे चाशनी। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें डाल दिया है चीनी। एक कप चीनी मैंने लिया है और उसमें डाल रही हूँ आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा चीनी। और अब इसे हम चाशनी तैयार करेंगे। तो गैस पे मैंने बैठा दिया है और इसे चलाते हुए चाशनी तैयार करना है। चार से पाँच मिनट में चाशनी भी हमारी बन जाएगी। मीडियम टू लो फ्लेम पे इस चाशनी को मैंने पकाया है और हमें कोई भी तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, बस जैसे हनी होता है उस तरीके से चिपचिपा चाशनी चाहिए। तो बस चार मिनट तक इसे पकाए और यहाँ जो चाशनी है वो बनकर रेडी हो चुकी है। इसमें थोड़ा सा केसर का धागा मैंने डाल दिया है। आप इसमें इलायची पाउडर डाल सकते हैं फ्लेवर के लिए। तो चाशनी रेडी है, तो इसे भी साइड में रख लेते हैं और अब हम gujiya बनाएंगे। तो यहाँ जो डो है उससे मैंने बड़ा-बड़ा गोला तोड़ लिया है और इसे अब बेल लेंगे। तो इसे हम पतला बेलेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, ना बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, लेकिन हाँ थोड़ा सा पतला रखना है हमें। तो यहाँ देखिए मैंने बड़ी सी रोटी बेल ली है और इस, ये इसकी जो मोटाई है इतनी है। तो अब ये मैंने ग्लास लिया है, ग्लास या इसी साइज की कोई कटोरी हो जिससे कि आप इसे कट कर सके तो काट सकते हैं। आप चाहे तो छोटी-छोटी पुड़िया भी बेल सकते हैं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा समय लगता है। और इस तरीके से एक बड़ी पूड़ी बना के और जब हम बनाते हैं तो ये फटाफट से हो जाता है। तो यहाँ मैंने सारी कट कर ली है। तो अब हम अपना gujiya तैयार करेंगे। तो इसमें हम फिलिंग डाल देंगे एक चम्मच जितना और इसमें किनारे से थोड़ा सा पानी लगा देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। वैसे तो ये gujiya खुलती नहीं है, फिर भी थोड़ा सा सेफ्टी के लिए। और अब इसके जो ऊपर एक और पूड़ी रख देंगे और हल्का सा हाथों से दबा देंगे। तो ये पहले हम chandrakala gujiya बनाएंगे और इसे बनाना बहुत ही आसान है। देखिए इस तरीके से दोनों हाथों की मदद से दबाते जाएंगे पलट पलट के, तो ये जो हमारी gujiya है अच्छे से पैक हो जाएगी और डिजाइन भी खूबसूरत सा बन जाएगा। तो ये एक तरह की gujiya हमारी बनकर तैयार हो गई। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। तो सेम, अ, पूड़ी से ही ये दूसरा तरीका भी होगा। तो यहाँ मैंने एक फोक लिया है और इससे किनारा जो है हल्का सा डिजाइन कर दिया है और ये देखिए ये जो हमारा डिजाइन हो गया। अब इसे हम चाकू से इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा कट कर देंगे। आप चाहे तो उस तरीके से भी रख सकते हैं। और इस तरीके से देखिए पकड़ पकड़ के और इसमें डिजाइन कर देंगे।
कितना खूबसूरत सा ये लगने लगता है जब इस तरीके से आप डिजाइन करते हैं तो। तो ये चंद्रकला में ही आएगा, ये चंद्रकला का दूसरा डिजाइन हो जाएगा। और अब हम जो तीसरा डिजाइन है वो बनाएंगे। तो ये जो डिजाइन है ये दीपक की तरह हो। तो इस तरीके से बीच में मावा रख के और किनारे को हाथों से दबा देंगे। और अब इसे इस तरीके से मोड़ मोड़ के और इस पे भी डिजाइन कर लेंगे। और ये जो दोनों किनारा है इसे पकड़ के हल्का सा घुमा देंगे। तो ये देखिए खूबसूरत सा लग रहा है ना ये डिजाइन। और अब हम जो सिंपल सी Gujiya होती है वो बना लेंगे। तो ये जो हमारी चौथी डिजाइन बन जाएगी। तो बस सेम तरीके से हाथों से इसका भी डिजाइन कर लिया है। और ये जो हमारी Gujiya है ये भी बन गई। तो यहाँ चारों तरह की Gujiya बनकर रेडी है। तो अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ कुकिंग ऑयल कढ़ाई में डाल दी है। ऑयल गर्म हो चुका है और अब इसमें हम अपनी Gujiya डाल के और इसे तलेंगे। तो तलने का जो काम होता है वो धीमी आंच पे करेंगे तो हमारी Gujiya परफेक्ट बनेगी और अच्छा सा इसमें कलर आएगा और क्रिस्पी भी बनेगी। तो ये काम थोड़ा आराम से करें। तो बस इसे जब थोड़ा टाइम हो जाए उसके बाद से इसे पलट दे और दोनों तरफ से अलट पलट के अच्छे सा हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ बहुत ही अच्छे से ये फ्राई हो चुकी है। तो अब इसे हम निकाल के रख लेते हैं और सेम तरीके से हम सारी Gujiya तल लेंगे। और ये वाली जो डिजाइन है ये बहुत सुंदर लग रही थी और अलग-अलग तरह के डिजाइन की यदि हम Gujiya मेहमानों के सामने सर्व करते हैं तो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो सारी Gujiya तलकर रेडी हो चुकी है। तो अब इस तरीके से चाशनी में हम डालेंगे और फिर चाशनी से तुरंत ही इसे बाहर कर लेंगे, इसमें छोड़ना नहीं है। तो यहाँ देखिए सारी जो Gujiya है मैंने चाशनी में भिगो ली है और एक Gujiya मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना बढ़िया सा Gujiya बना है। बिल्कुल क्रिस्पी और टेस्टी सी Gujiya रेडी है। तो देखा आपने कितना आसान तरीका है, बिना मोल्ड के हमने सारी Gujiya बनाई और बहुत ही अच्छी अच्छी डिजाइन की बनाई है। तो कैसी लगी आपको मेरी Gujiya की रेसिपी कमेंट करके जरूर बताइएगा। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ, ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, happy Holi.